ये है कि आप triangle बना दोगे अगर आपको तीनों साइड पता हो तो, एस एस एस, ठीक है। R H S, right angle hypotenuse side, मतलब आप एक triangle बना सकते हो, कंस्ट्रक्ट कर सकते हो अगर आपको पता है कि यहाँ पे एक राइट एंगल है, आपको हाइपोटेन्यूज और एक साइड दे दी जाए, आप इजीली बना दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एस ए एस मतलब वो एक साइड दे दे, दूसरी साइड दे और दोनों का इंक्लूडेड एंगल दे दे तो भी आप triangle बना सकते हो, आपने सेवन्थ में किया है, ठीक है। ए एस ए मतलब आपको टू एंगल दे और एक साइड दे दे तो भी आप triangle बना सकते हो। मतलब कुल मिला के बात ये होती है कि हमें triangle बनाने के लिए कितनी चीज़ों की नीड होती है, तीन चीज़ों की नीड होती है। कौन सी? क्या तो तीनों साइड पता हो, देखो तीन चीज़ों की नीड थी। R H S right angle पता हो, हाइपोटेनस पता हो, साइड पता हो, तो तीन ही चीज़ों की नीड थी यहाँ पे भी। ए एस ए में भी आपको तीन ही चीज़ें दिख रही हैं, दो एंगल और एक साइड। और एस ए एस में भी आपको तीन ही चीज़ें नजर आ रही हैं, दो साइड और इंक्लूडेड एंगल, ठीक है। तो अब इस बार ये सब तो हम बना चुके हैं, तो अभी देखा जाए तो इस साल 9th क्लास में आपको triangle बनाने के लिए क्या चीज़ दी जाएगी, तो यहाँ पे वो तो होगा नहीं जो आप ऑलरेडी कर चुके हो, तो कुछ नया होगा। तो नया क्या होगा, आप जानते हो triangle में Base क्या होता है, बोल सर जो ज़मीन पर टच होता है ना वो Base होता है, इतना मान लो तुम सिंपल तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपको तीन चीज़ें देगा, लेकिन वो तीन चीज़ें उनसे डिफरेंट होंगी। तो क्या होगा, तो आज की हेडिंग डाल लो, इसको क्वेश्चन को बाद में नोट करना, पहले हेडिंग डालो आज की, construct a triangle, construct a triangle if, तीन चीज़ों की बात कर रहा हूं मैं, तो मैं ऐसे ब्रेक करके लिखवा रहा हूं आपको। Base इज गिवन, यानी आपको एक तो Base गिवन होगा, दूसरा Base मतलब एक नीचे की लाइन गिवन होगी, समझते चलना चीज को। अब जब नीचे की लाइन ड्रॉ करते हो, बोले बहुत अच्छी बात है, नीचे की लाइन से स्टार्ट होता है हमेशा काम करना। अब इस पे और क्या हो सकता है, तो आपको देखो Base अगर ये है तो क्या तो ये वाला एंगल देगा कितना जा रहा है, या फिर ये वाला एंगल देगा, तो इन दोनों को बोलते हैं Base Angle. Base के ऊपर बनने वाला एंगल क्या बोलते हैं, Base Angle, और बचे हुए को वर्टेक्स एंगल। तो इन दो में से कोई एक एंगल गिवन होगा, ठीक है। तो वन Base Angle आपको गिवन होगा। नेक्स्ट थिंग, और क्या गिवन होगा सर, तीन साइड में से एक साइड तो उसने बता दी हमें, कौन सी, ये Base अगर आपको बताए तो एक साइड तो बताई दी ना triangle की। अगर हम रफ डायग्राम से समझें triangle को तो आपको ये साइड गिवन होगी Base, इन दोनों में से कोई एक एंगल गिवन होगा, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब आपको सोच रहे होंगे कि काश सेवन्थ क्लास वाली चीज़ें गिवन हो, लेकिन वो तो होगा नहीं क्योंकि कुछ नया सिखाएंगे। तो क्या होगा, जब एक साइड गिवन होगी और इस पे बनने वाले दोनों में से कोई एक एंगल गिवन होगा तो बची हुई दोनों साइड का सम गिवन होगा आपको, समझ रहे हो। बची हुई दोनों साइड गिवन नहीं है, उन दोनों साइड का सम गिवन है। तो sum of other two sides. इसको इसी वे में लिखना, ठीक है, ऐसे पॉइंट बनाते हुए। तो यहाँ से भी आपको समझ में आ गया होगा कि हमें तीन चीज़ों की नीड है triangle बनाने के लिए, ठीक है। तीन तो चाहिए चाहिए। अब क्या तो तीनों साइड हो, या दो एंगल एक साइड हो, या एक एंगल दो साइड हो, या फिर आपका राइट एंगल हाइपोटेन्यूज साइड वाला फंडा लगे। लेकिन यहाँ पर तीन चीज़ कौन सी होंगी, एक Base गिवन होगा, उस पर बनने वाला कोई एक एंगल गिवन होगा, दो चीज़ें पता लग गई, और बची हुई दोनों साइड का सम होगा। समझ गए? तो करते कैसे हैं, तो करने का तरीका क्या है, यहाँ पे एक कंसेप्ट काम आएगा जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, सिखा चुका हूँ आप लोगों को, क्या कि गिवन एंगल के इक्वल एंगल कैसे बनाया जाता है। आप लोगों को याद है कि अगर मैं आपको कोई भी एक एंगल दे दूं और मुझे इसके इक्वल एंगल बनाना है, तरीका क्या होता है, एक लाइन ड्रॉ कर लो, यहाँ से आर्क लगाओ, यहाँ से आर्क लगाओ, इस आर्क को मेजर करो कितना, यहाँ से कट लगाओ, दोनों एंगल सेम बन जाते हैं। सिखाया हुआ है मैंने, ठीक है। नहीं देखा है तो जाके देख लेना वीडियो, वहाँ पे मैंने आपको एंगल और साइड कैसे बनाई जाती है, कोई लाइन बनानी हो किसी दूसरी लाइन के इक्वल, या फिर एंगल बनाना हो किसी गिवन एंगल के इक्वल, वो आप कंपास की हेल्प से बना सकते हो। तो आज ये वाला फंडा काम आएगा, ठीक है, एंगल वाला दूसरे एंगल के इक्वल बनाना, ठीक है जी। तो कैसे किया जाएगा, तो प्रोसेस ये है, पहले सुन लो प्रोसेस को, फिर एग्जाम्पल मेरे साथ साथ सोल्व करना। भाई एक बात बताओ मुझे, आपको कंस्ट्रक्ट करना है तो सबसे पहला काम रफ डायग्राम बनाना, ठीक है जी, रफ डायग्राम बना लेंगे। रफ डायग्राम बना के क्या क्या करेंगे, तो आपको गिवन क्या क्या है वही काम कर सकते हो, क्योंकि जो चीज़ आपको पता ही नहीं है तो आप कर ही नहीं सकते। तो जो पता है पहले तो वो सारे काम करेंगे। तो हमें Base गिवन है तो सबसे पहले हम Base बनाएंगे, सुनते जाना ध्यान से। फिर हमें Base के ऊपर एंगल गिवन है हम वो भी बना देंगे, फिर हमें दो साइड का सम है वो भी आर्क लगा देंगे, फिर देखेंगे आगे क्या होता है। तो साथ साथ करना स्टार्ट करो। क्वेश्चन दे रहा हूं मैं आपको, एक triangle है ए बी सी, ये फर्स्ट क्वेश्चन है आपकी एक्सरसाइज का, जिसमें बी सी जो है सेवन है, ठीक है भाई। तो Base मान लें नीचे वाले सेवन, तो आप डायग्राम, रफ डायग्राम भी ऐसे बनाओ जिसमें बी सी कहाँ हो, नीचे हो, ताकि हमें नजर आए कि हाँ यार Base है, अच्छा लग रहा है। ये हो गया ए। तो आपको ए बी सी बनाना है जिसमें बी सी सेवन सेंटीमीटर है, एंगल बी सेवेंटी फाइव है, और इन दोनों ए बी और ए सी का जो सम है वो सम है थर्टीन। चलो जी, बहुत अच्छी बात है, ये हमें गिवन है। अब कंपास उठा लो, स्केल उठा लो, साथ साथ बनाओगे अच्छे समझ जाओगे, ठीक है। क्या क्या गिवन है, बोले सेवन सेंटीमीटर गिवन है तो बना डालना भाई, जो गिवन है वो तो करोगे ही काम, ठीक है। तो सबसे पहले आप बनाओगे लाइन सेवन सेंटीमीटर की, बना लीजिए मेरे साथ साथ, कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये गिवन है, बनानी पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद कुछ बच्चों के मन में डाउट आता है, सर triangle बना रहे हैं, जो एंगल बनाया जाएगा वो एंगल कंपास की हेल्प से बनाएंगे, डी की हेल्प से बनाओ। तो मुझे एक चीज़ बताओ, इस क्वेश्चन में आपका मेन काम एंगल बनाना है या triangle बनाना है? तो मेन काम triangle बनाना है। अगर आप एंगल में ही उलझ के रह गए, इसको कंपास की हेल्प से बना रहे हो तो फालतू का टाइम वेस्ट कर रहे हो। तो triangle construction में एंगल को आप डी की हेल्प से बना सकते हो, क्वाड्रिलेटरल construction में triangle को डी की हेल्प से, सॉरी इसको एंगल को डी की हेल्प से बनाया जा सकता है, ठीक है। नाउ सेवन सेंटीमीटर था, Base गिवन है, बना दिया।
एंगल बी 75 है तो यहाँ पे मैं डी रखूंगा, मेजरमेंट इधर से स्टार्ट होगा, इधर से होगा। इधर से क्यों करूंगा, इधर कुछ है ही नहीं। आप सोचो कुछ बच्चे गड़बड़ क्या करते हैं, डी को रख लेते हैं, फिर सोचते हैं अरे यार 75 काउंटिंग करना है, 10 20 30 इधर से आऊँ कि इधर से आऊँ, भाई इधर कुछ है ही नहीं तो यहाँ क्यों काउंटिंग कर रहा है। इधर है तो एंगल तो ऐसे बनना स्टार्ट होगा ना, जहाँ होता है वहाँ से एंगल बनना स्टार्ट होता है, समझ गए। तो 75 आपका यहाँ कहीं आ जाएगा, तो आपने लेकर आर्क लगा दी, दिस इज योर 75। आर्क क्या लगा दी, यहाँ पे 75 का डॉट लगाया और लाइन को खींच दिया लंबा, क्योंकि हमें नहीं पता कितना है ये। नाउ दो चीजें पता थी, 7 सेंटीमीटर बनाया, 75 डिग्री बनाया। अब अटक गए सर, तीसरा पॉइंट चाहिए हमें, ए वो तो मिल नहीं रहा, ठीक है कोई बात नहीं, नहीं मिल रहा, लेकिन मुझे बताओ क्या आपके पास गिवन इंफॉर्मेशन में से कुछ बचा है? हाँ, क्या कि यार इन दोनों का सम 13 है, तो इसको कहाँ बनाए? तो आप मुझे एक चीज़ बताओ, आपके पास में एक लाइन यही तो आई है, कॉमन सेंस यूज करो, 7 सेंटीमीटर गिवन था बनाया, 75 गिवन था बनाया, एक लाइन बन गई। अब 13 सेंटीमीटर है, हमें पता है आर्क लगती है किसी भी चीज़ की अगर बाद में, क्योंकि सबसे पहली साइड होती है वो बनती है स्केल का यूज़ करके, बाकी सब आर्क लगा लगा के हम पॉइंट देखते हैं, फिर बाद में स्केल यूज़ करते हैं। तो उस अगर कॉमन सेंस का यूज़ करें, खुद से सोचो, तो हमने कहा यार ठीक है 7 गिवन था बना दे, 75 गिवन था बना दे, 13 के आर्क कहाँ लगाए? तो बोले एक ही तो लाइन है, लगा इसके ऊपर आर्क। तो 13 की आर्क को फिल करेंगे स्केल में, लंबी सी आएगी, और लेके यहाँ से आर्क हमने लगा दी, और मान लेते हैं पॉइंट क्या हो गया आपका। क्या ये पॉइंट ए है? कॉमन सेंस यूज करो, नहीं, क्योंकि अगर आपने इसको ए मान लिया तो बेटा जी ए बी ही 13 हो गया, हमें दिया हुआ है ए बी और ए सी का सम 13 है, तो ये पॉइंट ए तो नहीं हो सकता, तो इसको कोई भी पॉइंट डी मान लो, ठीक है, क्योंकि ये पॉइंट जो आर्क लग के मिलता है ये आपका वो ए पॉइंट नहीं जो आप ढूंढ रहे हो। अगर आपका ये ए होता तो ये ए बी ही 13 कैसे हो जाएगा जब इन दोनों का सम 13 है, तो, तो ये पॉइंट ए नहीं है। लेकिन फिर सर आर्क क्यों लगाई? अरे तो यार कुछ तो करेगा, कुछ तो करेगा। ये गिवन था बनाया, ये गिवन था बनाया, 13 गिवन था लगाया, समझ गए। अब काम चालू होता है अपना असली, क्योंकि ये तो जो गिवन इन्फॉर्मेशन लगा दी, अब अपना कॉमन सेंस चालू होगा। तो पहले समझ लो, फिर मैं इसका Justification भी बताऊंगा। तो भाई जब तेरे को पॉइंट मिल गया तो कॉमन सेंस ये बोलता है कि triangle तो बनाने की कोशिश कर, कोशिश करें नहीं करें, तो इससे तो ज्वाइन कर नहीं सकता, ऑलरेडी ज्वाइन है। तो हम क्या करेंगे, इस डी पॉइंट को किससे ज्वाइन कर देंगे, सी से ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। क्या ये डीबीसी आपका डिजायर्ड triangle है? नहीं, हमारा triangle डिजायर्ड क्या है, एबीसी। अब क्या करें, तो एक काम पहले देख लो करना, फिर पता लगेगा कि क्यों किया गया। तो अपन क्या करने वाले हैं, जितना एंगल ये है इतना एंगल यहाँ से बनाएंगे। सुनना ध्यान से, जितना एंगल ये है उतना एंगल यहाँ से बनाएंगे, इधर से नहीं, इधर से। रीजन बताऊंगा इधर से क्यों नहीं बना रहे, इधर से क्यों बना रहे हैं, पहले बनाना सीख लो, ठीक है। तो मैं कहना चाह रहा हूं कि जितना एंगल ये है इतना एंगल मुझे इस साइड के ऊपर बनाना है। कौन सी बनाना है? इस साइड पे। सर इस पे क्यों बनाया? अरे भाई ये बताओ, ये बीसी साइड तो तेरे को गिवन थी, तेरा काम बन गया ना भाई, बीसी जो चाहिए थी वो तेरे को मिल चुकी ना, तो जो चीज़ मिल चुकी है उसे छेड़खानी क्यों करनी, समझ रहे हो? क्या ये लाइन तेरी रिक्वायर्ड लाइन है? नहीं, ये हमारी रिक्वायर्ड लाइन नहीं है। मुझे तो भाई सी ए चाहिए, सी डी की नीड नहीं है मुझे। तो जिसकी नीड नहीं है उस पर काम करना चालू करो ना, क्योंकि जो construction घर में एक बार हो जाता है, Base बन जाता है मान लो आपका, तो क्या उस Base में कोई छेड़खानी करते हो? फर्श अगर डाल दी गई है घर के अंदर, फर्श को बाद में तोड़ा ताड़ी की जाती है क्या? नहीं की जाती ना। तो जब बीसी तरह साफ साफ बन गया सेवन का, उस पर सेवेंटी फाइव का पिलर खड़ा हो गया ऐसे जो भी है, तो क्या इस लाइन पे कुछ छेड़खानी करेंगे? नहीं, ठीक है। तो जितना एंगल ये है उतना मुझे इसके ऊपर बनाना है। तो कैसे बनाए सर? ये यहाँ पे रखो अपने कंपास को और इधर से आर्क मारो। ये तरीका होता है इक्वल एंगल बनाने का। कंपास यहाँ रखा, आर्क मारी, तो कंपास यहाँ रखा सी पे, आर्क इधर से मारो। कहाँ से मारोगे? इधर वाले से, इससे छेड़खानी नहीं करनी है। फिर जितना ये है इसको कंपास में फिल करो, इक्वल एंगल बनाना सिखा चुका हूँ ऑलरेडी, उतना यहाँ रख के यहाँ टिक मारो, यहाँ लग जाएगा। और जैसे ये पॉइंट मिला इसको कर दो join and this is your A point, ठीक है। क्या किया गया है ध्यान से सुन लेना, इंपॉर्टेंट है ये पूरी बात, ध्यान से सुनना इस चीज़ को अच्छे से। क्या कर रहे हैं, क्या गिवन है? Base गिवन है, बना दिया। क्या गिवन है? 75 डिग्री गिवन है, बना दिया। 75 वाली लाइन को लंबा खींच दिया। 13 की आर्क लगाने को बोला गया क्योंकि भाई यही गिवन इन्फॉर्मेशन है कि 13 है दोनों का सम, तो हमने 13 की आर्क को लगा दिया। जहां लगाया उसको ज्वाइन किया, ठीक है। ज्वाइन करने के बाद में जितना एंगल ये है उतना एंगल इधर से बनाया। इधर से क्यों बनाया, इधर से क्यों नहीं बनाया? जब ये रेडीमेड तैयार हो चुका है तुम्हारा सामान, इसको छेड़खानी क्यों करेंगे? क्योंकि ये तो हमें चाहिए, तो इससे छेड़खानी नहीं करेंगे ना। तो इक्वल एंगल कैसे बनता है अभी भी सिखाया मैंने आपको थोड़ी देर पहले भी कि यहाँ कंपास रख के एक आर्क मारी, यहाँ कंपास रख के ऐसे आर्क, इधर से आर्क मत मारना, ठीक है। जितना एंगल ये उतना एंगल यहाँ बनाया जाएगा, ऐसे करके इक्वल, इसको ज्वाइन किया, ये हो गया। अब कहोगे सर ये कैसे पता लगा कि ये ए बी सी होगा, प्रूव करके बताओ। तो आप खुद सोचो, जितना एंगल ये था उतना एंगल आपने ये बनाया, हाँ। तो इसका मतलब अगर मैं सिर्फ ए डी सी इस triangle पे फोकस करूं तो क्या दो एंगल सेम है, तो क्या ये आइसोस्केलस triangle नहीं हो गया? हो गया, क्योंकि Base Angle सेम होते हैं तो आइसोस्केलस triangle हो गया। मतलब इसके अपोजिट वाली साइड ये और इसके अपोजिट साइड वाली ये इक्वल होंगी होंगी। अब ध्यान से सुनना, प्रूव देखो अपना। आपने क्या बनाया? बोले जी मैंने बनाया क्या, हम्म, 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 हम्म। मैंने बनाया कि जो A B plus A D है, A B plus A D, ये मुझे 13 है। कैसे पता सर 13 है? अरे भाई तुमने 13 की आर की तो मारी थी यहां से, तो ये पूरा 13 है कि नहीं है? हाँ। Now in triangle A C D, angle B equal to, sorry angle C equal to angle D, हाँ जी, तो A C equal to A D होगा नहीं होगा, आइसोस्केलेस triangle है, ठीक है, तो A C equal to A D. अब अगर मैं इस इंफॉर्मेशन को इक्वेशन वन में पुट कर दूं तो ए बी को ए बी रहने दो फ्रॉम वन, ठीक है, इधर लिखते हैं फ्रॉम वन, ए बी को ए बी रहने दिया और ए डी जगह मैं क्या ए सी यूज कर सकता हूँ? हाँ कर सकते हो, जितना ए डी है उतना ए सी, दोनों साइड सेम है। क्या यही आपको गिवन नहीं था कि ए बी और ए सी का सम थर्टीन है? वही हमने प्रूव कर दिया, ठीक है। बात समझ में आ रही है? दोबारा सुन लो अच्छे से पूरी कहानी को, क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज़ है। क्या जो गिवन पार्ट होता है उसको अलग बनाया, साइड को 75 डिग्री एंगल गिवन था बनाया उसको, उसको बनाने के बाद में 13 गिवन था तो आर्क लगानी मजबूरी है हमारी, क्योंकि और कुछ तो हमारे पास रास्ता है नहीं चलने का। जैसे ही आर्क लगाई जो पॉइंट मिला उसको ज्वाइन किया, जितना एंगल है उतना एंगल यहाँ बनाया, ठीक है, सेम एंगल बनाना आपको आता है, नहीं आता तो सीख लो भाई, ठीक है, और इसको ज्वाइन कर दिया, ये मिल गया आपका A B C triangle, required triangle हो गया। क्यों हो पाया? क्योंकि हमें पता है ये हमने थर्टीन बनाया था, उसमें जो टुकड़ा ये था ये तोड़ के हमने इधर लगा दिया, क्योंकि दोनों टुकड़े क्या हैं, सेम आइसोस्केलेस triangle है। तो एक्चुअल में आपका A B plus A C thirteen निकला कि नहीं निकला, और यही हमें गिवन चीज़ थी, हमने प्रूव कर दिया कि हमने आपकी बात मानी है। A B plus A C क्या है अपना थर्टीन है, ठीक है। एक क्वेश्चन और कराऊंगा तो आपके सारे डाउट उसमें निकल जाएंगे, इसको नोट कर लो और उस क्वेश्चन को मेरे साथ साथ करते रहना। इसी एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन उठा रहा हूं। लास्ट क्वेश्चन है construct right triangle whose base is 12, sum of hypotenuse and other side is 18। ठीक है, इसमें बड़ा वाला स्केल यूज होगा भाई, छोटा आपका 15 सेंटीमीटर वाला स्केल यूज नहीं कर सकते क्योंकि 18 सेंटीमीटर बनाना पड़ेगा। तो हमें बोल रहे हैं कि एक triangle बनाओ, राइट एंगल triangle. तो मैंने मान लिया एबीसी बनाना पड़ रहा है आपको, रफ डायग्राम बना रहा हूँ पहले, कि आपको बोला गया कि एक राइट एंगल triangle बनाओ, तो ऑब्वियसली एक 90 होगा, मैंने मान लिया बी एंगल 90 डिग्री नहीं दे रखा, तो Base इज 12, ठीक है, और sum of hypotenuse and other side is 18, इन दोनों का सम 18। कैसे करोगे, क्या तरीका है? बोला जी Base गिवन है तो सबसे पहले Base बनाएंगे 12 का, बना लो साथ साथ, ठीक है। बोला फिर 90 डिग्री गिवन है तो इसके ऊपर 90 डिग्री बनाएंगे और लंबी लाइन खींच देंगे। फिर बोला 18 गिवन है दो साइड का सम, तो 18 की आर्क मारेंगे, मार दी 18 की आर्क, ठीक है। नाउ जब 18 की आर्क मारूंगा उस पॉइंट को डी मानूंगा, क्योंकि वो मेरा डिजायर्ड पॉइंट नहीं है ये, वरना इतना बड़ा 18 है, ये थोड़ा ना 18 है, 18 तो इन दोनों का सम है। इसको इससे ज्वाइन करेंगे। नाउ जितना एंगल ये है उतना इधर से बनाएंगे एक्स्ट्रा वाली साइड से, ये मेरी साइड नहीं चाहिए मुझे, ये है बीसी तो इसको नहीं छेड़ेंगे। कैसे बनाओगे? कंपास को यहाँ रखो, आर्क लगाओ, कंपास को यहाँ रखो, आर्क लगाओ, जितना ये कंपास में फिल करो उतना यहाँ रख के ऐसे मारो, ज्वाइन कर दो, आपको triangle मिल जाएगा, A B C right angle triangle होगा। चेक कर लेना, वेरीफाई कैसे करोगे आप, ए बी फाइंड करो स्केल का यूज़ करके, आप ए सी फाइंड करो स्केल का यूज़ करके, और ए बी प्लस ए सी को ऐड करके देखो क्या वो 18 आ रहा है। अगर आ रहा है तो आपका सही है, नहीं आ रहा तो आपने गलती करी है कहीं ना कहीं तरीके में। प्री-, प्रीवियस क्वेश्चन में भी आप चेक कर सकते थे, ए बी और ए सी को ऐड करते और वो 13 आ रहा है कि नहीं आ रहा है वेरीफाई कर सकते हो। तो आई होप सो आपको construction समझ में आ गया। स्टेप में बार बार बोल ही रहा हूँ क्या है, तो इंग्लिश में आप लिख सकते हो उस चीज़ को, ठीक है।